Hello friends, welcome to V classes guys. और दोस्तों आज जो है हम लोग मानव शरीर के महत्वपूर्ण तथ्य देखने वाले हैं, ओके। और 42 important facts of human bodies ऐसे देखने वाले हैं फ्रेंड्स, जो आपके एग्जाम में पूछने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं और पूछे भी गए हैं फ्रेंड्स। इनमें से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं, आप सेशन को देखना तो आप समझ सकते हो, और पूछने के चांसेस ज़्यादा हैं और पूछे भी जाते हैं दोस्तों, ठीक है। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल करता है ऑल एग्जाम्स के लिए, लेकिन जो फैक्ट्स है जो इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स वो एनटीपीसी और ग्रुप डी के लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो एनटीपीसी और ग्रुप डी वाले, है ना, आप ध्यान से इस सेशन को ज़रूर देखना, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और जो मेरे चैनल पर नए हैं वो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, और शेयर आप कर देना है व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे और इंस्टाग्राम पे, ओके। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन से। देखिए पहला जो है सबसे बड़ी हड्डी, सबसे बड़ी हड्डी क्या होती है? वो थाई बोन होती है, फीमर होती है, ओके, आपको याद रखना है। सेकंड देख लेते हैं सबसे छोटी हड्डी क्या होती है? स्टेपिस, है ना, स्टेपिस होती है जो कान की हड्डी होती है, है ना, ये थाई बोन जांघ की हड्डी होती है। और ये जो है क्वेश्चंस दोनों ही पूछे गए हैं तो ये इंपॉर्टेंट रहते हैं, रहने वाले हैं। और ये सबसे बड़ी ग्रंथि क्या होता है? लीवर, यकृत होता है, ओके, आपको याद रखना है। और ये भी पूछा गया है सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि क्या होता है? थायराइड ग्रंथि होती है, है ना, ये भी पूछा गया है, आपको याद रखना है। और बात करते हैं सबसे बड़ी कोशिका की, तो वो न्यूरॉन होता है दोस्तों, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग, ओके। और शॉर्ट में ही देख लेते हैं वीडियो, शुरू से अंत तक आप ज़रूर देखना दोस्तों, आपको क्वेश्चन यहाँ से ज़रूर बनने वाले हैं आपके, ओके। और यहीं से बनते हैं, आप देख लो सेशन को, इसके बाद आप बोलना। सबसे बड़ी धमनी क्या होती है आपको ये बताना है, abdominal aorta, okay, abdominal aorta. सबसे बड़ा शिरा क्या होता है? Inferior vena cava, okay, inferior vena cava आपको याद रखना है। सबसे लंबी तंत्रिका क्या होती है? तो शियाटिक होती है। और सबसे बड़ी पेशी क्या होती है? तो gluteus maximus, okay, gluteus maximus. और सबसे छोटी पेशी क्या होती है? तो स्टेपिडियस, ओके, स्टेपिडियस। आपको यहाँ से कोरिलेट करना है सबसे छोटी हड्डी किसे, ओके। सबसे छोटी हड्डी जो है वो स्टेपिस है, ठीक है, स्टेपिस है। और यहाँ जो है सबसे छोटी पेशी जो है वो स्टेपिडियस है। तो आपको ये कोरिलेट कर लेना है दोनों से कि सबसे छोटी हड्डी, सबसे छोटी पेशी। तो पेशी से, पेशी या हड्डी से दोनों में से कोई अगर एक याद होगा तो आप दोनों याद कर सकते हो, ओके, स्टेपिस और स्टेपिडियस दोनों याद कर सकते हो फ्रेंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। और नेक्स्ट जो है इलेवेंथ देख लेते हैं, ठीक है। इलेवेंथ में है कि सबसे बड़ा श्वेत रक्तकण क्या होता है? तो वो मोनोसाइट को बोलते हैं, ओके। और सबसे अधिक पुनरुद्भवन क्षमता है ना, जो क्या होता है, यकृत जो लीवर होता है और कोशिका, ठीक है। तो यकृत कोशिका आपको याद रखना है। और सबसे कम पुनरुद्भवन क्षमता किसमें होती है, तो मस्तिष्क कोशिका में, ओके। और सबसे बड़ा अंग क्या होता है दोस्तों, तो वो त्वचा होता है, ठीक है, स्किन होता है, आपको याद रखना है। और ये पूछे जाते हैं क्वेश्चन। सबसे व्यस्त अंग क्या होता है, तो वो हार्ट होता है, अपना जो हार्ट होता है वो सबसे बिजी होता है, ओके, तो आप समझ लो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सिक्सटीन क्वेश्चन देख लेते हैं। सिक्सटीन क्वेश्चन में है सबसे पतली त्वचा, ओके, सबसे पतली त्वचा जो है वो कंज-, कंजक्टिवा है, <clears throat> आपको याद रखना है। और सेवनटीन क्वेश्चन की बात करते हैं तो संपूर्ण शरीर में रक्त का आयतन जो वॉल्यूम होता है, जो हमारे शरीर में जितने ब्लड मिलते हैं, कितने ब्लड्स मिलते हैं फ्रेंड, तो वो जो है पाँच से छः लीटर मिलते हैं, आपको याद रखना है। और ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं। सामान्य रक्तचाप जो होता है इंसान में वो कितना होता है, वन ट्वेंटी एम एम से H G, one twenty M M H G. M M का क्या मतलब होता है मैं आपको बताना चाहता हूँ। ये जो है दोस्तों मिली है ना, मिली मोल होता है, ओके। और एच जी जो है ये आ, मरकरी है, आपको आ, पता है, जैसा कि ये साइन दिख रहा है आपको, ठीक है। तो ठीक है, सामान्य रक्तचाप कितना होता है इंसान में, तो एक सौ बीस एम एम एच जी। चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट नाइनटीन क्वेश्चन में देखिए, लाल रक्त कणों जो आर बी सीज होते हैं की संख्या कितनी होती है, आपको याद रखना है दोस्तों, ठीक है। तो पुरुष की बात करें ना तो पाँच से फाइव से five point five million cubic M M, okay. और महिला की बात करें तो फोर पॉइंट फाइव से five million cubic M M, okay, millimole. तो ठीक है, याद रखना है और ये पूछे गए हैं फ्रेंड, ठीक है। और ट्वेंटी क्वेश्चन देख लेते हैं, लाल रक्त कणों का जीवन काल। तो ये जो है लाल रक्त कण जो होते हैं आर बी सीज होते हैं, इन, इनकी जो वैलिडिटी होती है, ये जीने की क्षमता कितनी होती है इनकी दोस्तों, तो वन ट्वेंटी डेज होते हैं, ओके, याद रखना है। और ये भी पूछे गए हैं। चलिए याद रखते हैं, याद रखना है दोस्तों। चलिए ट्वेंटी वन क्वेश्चन देख लेते हैं। ट्वेंटी वन क्वेश्चन में है श्वेत रक्त कणों जो डब्ल्यू बी सीज होते हैं वो उसके सामान्य काउंट कितने किए जाते हैं, तो ये जो है फाइव थाउजेंड से टेन थाउजेंड क्यूबिक एम एम तक होते हैं, ओके। ये भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। श्वेत रक्त कणों का जीवन काल, अब डब्ल्यू बी सीज जो होते हैं उनका जो जीवन काल है, वैलिडिटीज जो है जीने की, वो कितने होते हैं, दो से पाँच दिन मात्र होते हैं, ठीक है। और आर बी सीज की कितनी होती है फ्रेंड, अभी आप अभी हमने आपको बताया था, हाँ, तो वो एक सौ बीस दिन होते हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। और ये देखिए डी एल सी, डिफरेंशियल है ना, डिफरेंशियल ल्यूकोसाइट काउंट है ना, डिफरेंशियल ल्यूकोसाइट काउंट क्या होता है, आ, इसके जो है क्राइटेरियाज हैं, जैसे कि बेसोफिल्स, ओके, बेसोफिल्स जो मिलते हैं वो ज़ीरो पॉइंट फाइव से वन परसेंट तक मिलते हैं। और इस्नोफिलिस है ना, इस्नोफिलिस क्या, क्या होता है, इसमें जो है वन पॉइंट ज़ीरो से थ्री पॉइंट ज़ीरो परसेंट मिलते हैं। और मोनोसाइट की बात करें तो थ्री पॉइंट ज़ीरो से एट पॉइंट ज़ीरो परसेंट मिलते हैं। और न्यूट्रोफिल्स इस मिलते हैं फोर्टी परसेंट से सेवेंटी परसेंट तक लगभग, ठीक है। और लिम लिम्फोसाइट, ओके, लिम्फोसाइट कितने मिलते हैं तो हमारे ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव परसेंट, ओके, तो आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं और ट्वेंटी फोर देख लेते हैं दोस्तों, ठीक है।
तो इसमें है कि रक्त प्लेटलेट्स जो होता है, प्लेटलेट्स जो होता है वो काउंट कितने होते हैं, ओके। तो यहाँ पे आपको देखना है कि दो लाख से चार लाख प्रति क्यूबिक एम एम, ओके। आप देख सकते हो इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस लाख, तो टू लाख से फोर लाख प्रति क्यूबिक एम एम मिलीमोल, ओके। और ट्वेंटी फाइव देख लेते हैं, हीमोग्लोबिन का जो परसेंटेज होता है वो कितना होता है पुरुषों और महिलाओं में, ठीक है, आपको ये बताना है दोस्तों। तो जो देखिए पुरुषों में जो है वो अक्सर पाए जाते हैं फोर्टीन से सिक्सटीन ग्राम हंड्रेड सीसी, ओके। और आपको बताना है कि सीसी जो है, सीसी जो है इसका क्या मतलब होता है। देखिए सीसी का जो मतलब होता है क्यूबिक सेंटीमीटर, ओके। जो सीसी है दोस्तों आ, इसको बोलते हैं क्यूबिक, है ना, क्यूबिक सेंटीमीटर, ओके। तो आपको याद रखना है। और महिला में जो पाए जाते हैं ट्वेल्व से फोर्टीन ग्राम बाई थाउजेंड सीसी जो रक्त होते हैं वो इतने मिलते हैं, ठीक है। और दोस्तों ये जो है वन सीसी इक्वल टू कितना होता है मैं आपको बताना चाहता हूँ। वन सीसी इक्वल टू होता है वन मोल, ओके। तो आपको याद रखने की ज़रूरत है one C C equal to one mole. तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो आइए हम लोग ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन देख लेते हैं। ट्वेंटी सिक्स में है सर्वदाता रक्त समूह, जिसे आप आ, किसी को भी डोनेट कर सकते हो ब्लड, है ना। सर्वदाता जो होता है वो क्या कहलाते हैं, कौन सा ग्रुप होता है, वो ओ वो ग्रुप होता है, ठीक है। और सर्वग्राही रक्त समूह जो हर किसी से वो ले सकता है, वो कौन सा ब्लड ग्रुप होता है, वो ए बी ग्रुप होता है फ्रेंड्स, ठीक है, आपको याद रखना है। ट्वेंटी एट क्वेश्चन देख लेते हैं। और, और देखिए ये दो, ये जो दो क्वेश्चंस हैं रक्त से पूछे जाते हैं ना, तो इससे जो है कि ये क्वेश्चंस कंफ्यूज करते हैं, तो आपको अच्छे से याद रख लेना है फ्रेंड, ये पूछे जाते हैं, आपको याद रखना है। और सामान्य शरीर तापक्रम जो टेम्परेचर होता है हमारे शरीर का वो कितना होता है नॉर्मली, तो 98.4 डिग्री फ़ारेनहाइट, ओके, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग, हाँ ठीक है। 29 क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड, ठीक है। 29 क्वेश्चन में है। और दोस्तों अगर सेशन अच्छा लग रहा है तो लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, ओके। तो 29 क्वेश्चन में है श्वसन दर, ब्रीदिंग रेट जो है फ्रेंड वो कितनी होती है इंसानों में, 16 से 20 प्रति मिनट, ओके। तो 16 से 20 प्रति मिनट होती है, आपको याद रखना है। और दंत सूत्र जो होता है वयस्क में कितने होते हैं, 32, और बच्चे में कितने होते हैं, 20। मस्तिष्क का भार कितना होता है, 1400 ग्राम होता है, आपको याद रखना है। क्रेनियल तंत्रिकाओं की संख्या कितनी होती है, तो 11 जोड़ी होती है। और स्पाइनल तंत्रिकाओं की संख्या कितनी होती है, वो तो 31 जोड़ियाँ होती हैं, ओके ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, 34 देख लेते हैं दोस्तों। 34 में है कि जो नॉर्मली जो हार्ट बीट है, हार्ट रेट है, जिसमें कि समान हृदय दर जो है वो कितना होता है इंसानों में, तो बहत्तर से पचहत्तर प्रति मिनट होता है, आपको याद रखना है। बहत्तर से पचहत्तर बार धड़कता है दिल, आपको याद रखना है। और 35 देख लेते हैं, सामान्य नाड़ी दर जो है, है ना, नब्स जो रेट है उसका क्या है, तो 72 प्रति मिनट होता है दोस्तों, ठीक है। और छत्तीस, थर्टी फोर, थर्टी सिक्स देख लेते हैं, गैस्ट्रिक जूस का जो पीएच मान होता है वो कितना होता है, तो 1.4 होता है, ओके। और मूत्र का पीएच जो होता है है ना, ये होता है सिक्स पॉइंट ज़ीरो, ओके। और रक्त का पीएच जो होता है वो seven point thirty five. Friends क्या आपको पता है, देखिए सिक्स पॉइंट है ना, सिक्स पॉइंट ज़ीरो जो है इससे लेकर इससे जो नीचे डिक्रीज फॉर्म में आप जाओगे तो ये एसिडिक होती है, ठीक है, एसिडिक होती है, ओके। और जो आप सिक्स पॉइंट ज़ीरो से लेकर इधर अप जब अप में जाओगे तो ये जो होता है क्षारीय होता है, ठीक है। तो इसमें जो है यहाँ पे बेस जो बेस होता है ना वो होता है सिक्स पॉइंट ज़ीरो से लेकर आगे आगे की ओर से। जैसे कि रक्त का पीएच मान सेवन पॉइंट थर्टी फाइव होता है तो जो हमारा जो ब्लड है वो होता है क्षार होता है, ठीक है, वो बेस होता है दोस्तों। चलिए याद रखना है। और थर्टी नाइन क्वेश्चन देख लेते हैं। पैंक्रियाटिक जूस का पीएच मान कितना होता है, वो एट पॉइंट फाइव होता है। और शरीर में कुल अस्थियों का संख्या कितना होता है, टू ज़ीरो सिक्स होता है। और शरीर में कुल पेशियों की संख्या कितनी होती है, सिक्स थ्री नाइन होता है, आपको याद रखना है दोस्तों, ओके। ये पूछने के चांसेस ज़्यादा हैं इस बार। और शरीर के कुल भार में जल का हिस्सा सिक्सटी फाइव परसेंट होता है दोस्तों, ओके, आपको याद रखना है। तो फ्रेंड चलिए, आई होप कि आपने बहुत इंजॉय किया होगा, तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। फ्रेंड आपने जब सेशन को पूरा देखा है तो आप एग्जाम में जाना और मनुष्य के महत्वपूर्ण तथ्य जो हैं, ह्यूमन बॉडी फैक्ट्स जो आपको है, क्वेश्चन नहीं छूटने वाले हैं, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाले हैं दोस्तों। तो आप मेरे चैनल पे कंटिन्यू बने रहना और लाइक शेयर और subscribe, okay, like share subscribe कर सकते हो, शेयर कर सकते हो व्हाट्सअप पे, इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे, ओके। तो चलिए ठीक है, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।